हमने कल देखा था कि अल्कोहल्स और फिनॉल्स दोनों भी एसिडिक है, लेकिन फिनॉल ज्यादा एसिडिक है, अल्कोहल से ज्यादा एसिडिक है। उसका रीजन है, उसका रीजन है दो। एक रीजन है जो फिनॉल का कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है, वो कार्बन ऑक्सीजन नहीं, ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड जो है फिनॉल का, वो ज्यादा पोलार है, ये वाला bond, due to sp2 hybridization of this, जबकि अल्कोहल का ये बॉन्ड उतना पोलार नहीं है। दूसरा रीजन है फिनॉक्साइड आयन जो इससे फॉर्म होता है, फिनॉक्साइड आयन, वो अल्कोक्साइड आयन से ज्यादा स्टेबल है। ये दो रीजन हमने देखे थे। अब हमको ये भी देखना है कि सब्सटीट्यूटेड फिनॉल्स की acidity, सब्सटीट्यूटेड का मतलब ये हो गया आपका मेन फिनॉल, और इसके ऊपर अगर आप सब्सटीट्यूशन करते हो, मतलब कुछ मेटा पोजीशन पर सी एच थ्री लगाते हो या पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाते हो, तो उससे क्या होता है। एक तो मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, इससे acidity बढ़ती है या कम होती है, बोलो जरा, इससे acidity क्या होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने बताया भी था आपको, यस इंक्रीज होती है। और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप की वजह से acidity डिक्रीज होती है। सिंपल रीजन है, क्या है simple reason? Electron withdrawing group की वजह से बॉन्ड की पोलैरिटी बढ़ती है। मान लो आपके पास यहाँ पे ओ एच है, अब ये इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, यहाँ पर डेल्टा पॉजिटिव आया, यहाँ पर डेल्टा निगेटिव आया, लेकिन मान लो अब यहाँ पर मैंने इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दिया, तो ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींचे जाएँगे, तो इधर से भी खींचे जाएँगे, तो ये ऑक्सीजन और खींचेगा खुद की वैलेंस सेटिस्फाई करने के लिए या फिर खुद की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेटिस्फाई करने के लिए, तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज और आएगा। तो इसके ऊपर जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आता है वो उतना अच्छा प्रोटॉन की तरह बिहेव करता है, या फिर उतने जल्दी वो डिसोसिएट होता है। तो electron withdrawing group acidity increase होती है, electron donating group acidity decrease होती है। उसके बाद रेजोनेंस इफेक्ट आपको हमेशा पता होना चाहिए, ऑर्थो और पैरा पोजीशन से ही ज्यादा दिखाई देता है। ये बात भी बताया ना आपको, resonance effect is always more pronounced from ortho and para position. मतलब इसकी acidity अगर बढ़ानी है तो नाइट्रो ग्रुप यहाँ पे लगाने से कोई फायदा नहीं, उतना, उतना फायदा नहीं, लेकिन अगर यहाँ पे लगाते हो तो acidity बढ़ती है, या फिर यहाँ पे लगाते हो तो acidity ज्यादा बढ़ेगी। मतलब नाइट्रो नाइट्रो ग्रुप अपना इफ़ेक्ट ऑर्थो से और पैरा से ज़्यादा इफेक्टिवली दिखा सकता है। वैसे ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप भी अपना इफ़ेक्ट ऑर्थो और पैरा से ही अच्छा दिखा सकता है। अगर आपको OH की या फिनॉल की acidity डिक्रीज करनी है तो आपको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यानी कि CH3 यहाँ पे लगा के कोई फ़ायदा नहीं, उसको यहाँ पे लगाओ तो acidity डिक्रीज हो जाएगी, या फिर यहाँ पे लगाओ, ठीक है? ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे जो भी काम करना है ऑर्थो पैरा पोजीशन से करोगे तो रेजोनेंस इफ़ेक्ट ऑर्थो और पैरा से अच्छा काम करता है। ऑर्थो और पैरा से अपना इफ़ेक्ट दिखा सकता है, मेटा से वो नहीं दिखा सकता क्योंकि रेजोनेंस इफ़ेक्ट ऐसे जंप मार के काम करता है ना, यहाँ फिर यहाँ फिर यहाँ, ऐसे जंपिंग करता रहता है वो इफ़ेक्ट। पता है आपको, मैंने जो भी बताया है पता है आपको। लेकिन इंडक्टिव इफ़ेक्ट डिस्टेंस से काम करता है। मतलब अगर आप देखोगे नाइट्रो ग्रुप अगर मैंने लगा दिया, नाइट्रो ग्रुप अगर लगा दिया तो नाइट्रो ग्रुप क्या करता है बेटा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने के दो तरीके, एक रेजोनेंस है और इंडक्टिव है। अब ये नाइट्रो ग्रुप इंडक्टिव से भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है और रेजोनेंस से भी विड्रॉ करता है। तो इसका रेजोनेंस इफ़ेक्ट ऑर्थो और पैरा पे नियरली इक्वल रहेगा, लेकिन मेटा पे कम रहेगा। लेकिन इंडक्टिव इफ़ेक्ट कैसे रहेगा? इंडक्टिव इफ़ेक्ट सबसे ज़्यादा ऑर्थो पोजीशन से, उससे कम मेटा से और उससे कम पैरा से। जरा ठीक से देखो बेटा ये, क्योंकि इंडक्टिव इफ़ेक्ट डिस्टेंस से काम करता है। यहाँ देखिए, यहाँ सबसे इफ़ेक्टिव होगा इंडक्टिव, यहाँ और कम, यहाँ कम। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे इंडक्टिव इफ़ेक्ट अपना इफ़ेक्ट कम करते जा रहा है। समझ में आया ये? यस और नो बोलो जरा। यस, ठीक है। तो इससे अब आपको इस चैप्टर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, मतलब ज़्यादातर बार आपको इस चैप्टर से यही क्वेश्चन आता है कि arrange the following compounds in increasing order of acidity, increasing order या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ़ acidity. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, acidity के लिए भूलना नहीं है आपको, ये बॉन्ड पोलार होना चाहिए और acidity इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से बढ़ती है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग से कम होती है बेटा। तो सबसे पहले हम एलिफेटिक वालों को देखते हैं, एलिफेटिक वालों को देखते हैं और बाद में एरोमेटिक वालों को देखेंगे, है ना? समझ में आता है ना बेटा? अलग अलग कर रहे हैं हम काम। तो एलिफेटिक वालों में अगर देखोगे तो सिंपल सी बात है, देखिए जरा मैं इसको छोटा कर दूँ तो आपको पल्ले पड़ेगा, जरा ठीक से दिखेगा।
देखिए, यहाँ से देखते हैं अब। अब अगर देखोगे तो इसको कुछ भी नहीं है, हम इसको पॉइंट्स दे देंगे, मतलब acidity कितनी ज्यादा है। मान लो इसकी acidity टेन पॉइंट्स है, मान लो, ठीक है, टेन पॉइंट्स। अब ये तो इलेक्ट्रॉन, मतलब ये सी एच थ्री है, तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, तो इसकी acidity बढ़ेगी या कम होगी बोलो जरा? कम होगी। तो उसको हम देते हैं मान लो पाँच पॉइंट, मतलब कम है ना, पाँच से दस, दस, दस मतलब ज्यादा acidity, पाँच मतलब कम, ऐसा मान के चलते। अब ये भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है ना, तो इससे भी acidity कम होगी। तो मुझे बताओ दो और तीन में ज्यादा एसिडिक कौन होगा? सोच के बोलना होता है। इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस से काम करता है बेटा, इंडक्टिव इफेक्ट ना डिस्टेंस से काम करता है। मतलब यहाँ पे अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगाओगे जो कि इलेक्ट्रॉन दे रहा है, और एक यहाँ पे लगा रहे हो, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप इनके ऊपर की पोलैरिटी कम करेगा बेटा, याद रखना है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप पोलैरिटी बढ़ाएगा, तो ये यहाँ से दे रहा है, तो कौन से पोजीशन से वो पोलैरिटी ज्यादा कम करेगा ये सोचना होता है। ये पहला, ये दूसरा पोजीशन। तो सिंपल सी बात है, यहाँ से इफेक्ट डोमिनेंट होगा ना, ये पास है, समझ रहा है, यस और नो? जो पास है वो ज्यादा इफेक्ट लगाएगा ना बेटा, ठीक है, और जो दूर है वो कम लगाएगा, मतलब ये कम इलेक्ट्रॉन देगा। इसने ज्यादा इलेक्ट्रॉन इनको दे दिए इसलिए पोलैरिटी बहुत कम हो गई। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप acidity कम करता है, राइट? तो कम कब करेगा, जब पास आएगा तब या दूर जाएगा तब? अपना अपना इफेक्ट पास आने के बाद ही दिखा सकता है ना वो, दूर से ज्यादा। क्यों? तो मुझे बताओ अब इन दोनों में से कौन एसिडिक होगा फिर, दूसरा या तीसरा? बोलो जरा, कौन होगा ज्यादा एसिडिक? तीसरा नहीं बेटा, हाँ बिल्कुल सही बात है, ये वाला ज्यादा एसिडिक होगा। क्यों? क्योंकि ये सी एच थ्री पास गया है ना, तो पास जाके इसकी acidity और कम करेगा, क्योंकि इसका काम होता है acidity कम करना। तो ये पास जाके acidity कम कर रहा है, कम की मतलब हा पेपर पाहतो मी आता, हे तुमचं लेक्चर उद्या पाहतो मी, आता तुमचं आधी लेक्चर घेतो एवढे डिस्कस काय पेपर सॉल्व करून टाकून देतो। तो ये आपका होगा सेवन, मतलब ये ज्यादा एसिडिक है। अब ये बोलो, अब इसको मारो गोली, इन दोनों में पहले देखो, या फिर इन दोनों में किसी में भी, ये कौन है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है तो इससे acidity नहीं, नहीं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है तो इससे acidity, गुड गुड अंजलि बेटा बहुत अच्छी, बढ़ेगी तो इससे भी ज्यादा होगी ना acidity, इससे भी ज्यादा होगी, राइट? समझ रहा है? यस और नो, यस और नो? हाँ, तो इसकी acidity कुछ मान लेते हैं फिफ्टीन है, जानबूझ के मैं डिस्टेंस ले रहा हूं। तो अब इसकी acidity बोलो इसके कंपैरिजन में यहां से यहां पर, ये देखो ये यहां से इधर शिफ्ट हुआ, मतलब डिस्टेंस बढ़ा, तो इसका काम क्या है, acidity को बढ़ाना, लेकिन ये दूर गया, तो अब इसकी acidity थोड़ी कम हुई या थोड़ी बढ़ गई as compare to this, right, कम हो गई, तो इसकी acidity कम हुई मतलब इससे तो कम नहीं हुई, इससे तो ज्यादा ही होनी चाहिए, क्यों? इसको कुछ भी चिपका नहीं है, इसको कम से कम एक तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, किधर भी हो कितने भी दूर हो, लेकिन है तो सही। तो बेटा इसकी acidity आएगी कम, मतलब दस और पंद्रह के बीच, मतलब ट्वेल्व मान लेते हैं हम, ट्वेल्व। अब यहां पे फ्लोरीन है और यहां पे क्लोरीन है, चलो चौथे और छठे में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की ज्यादा है तो ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो ये ज्यादा पोलैरिटी बढ़ाएगा, तो इसकी acidity और भी ज्यादा होगी कि नहीं, यस और नो? अरे चलो, तो इसकी acidity और भी कम, कितना नंबर दे दो इसको, आप ही बताओ। तो इसकी तो बेटा इससे भी ज्यादा होगी, सही है ना? तो इसको मैं ट्वेंटी दे देता हूं मान लो, क्योंकि अगर कोई बीच में आता है तो उसको निपटा लेंगे हम। समझ में आया इनके ऑर्डर समझ में आई बेटा, कैसे कैसे मैंने इनको अरेंज किया। अब, अब, अब आप ही इसको कर लो अरेंज। कौन है सबसे ज्यादा एसिडिक? ये वाला है, सिक्स्थ वाला, उससे फिर पंद्रह वाला कौन है, फोर्थ, उससे बारह वाला कौन है, फिफ्थ, फिर बारह से दस। ये इसी तरीके से एग्जाम में भी आपको सॉल्व करना होता है। अगर पाँच छह आते हैं तो पाँच छह आते नहीं वैसे आपको, आपको तीन चार आते हैं या फिर दोनों में कंपैरिजन करना होता है, लेकिन फिर भी आए तो सिस्टमेटिकली ऐसे करो। और फिर उसके बाद है दस के बाद सात, मतलब तीसरा, और फिर उसके बाद दूसरा वाला। ये इस तरीके से होगा आपका अरेंजमेंट। अब यहां पे देखो फिनॉल्स, अब सबसे पहले तो फिनॉल कोई भी हो इनसे बड़ा ही होता है बेटा, ये कभी इनकी बराबरी नहीं करेंगे। तो ये सभी की शुरुआत, मतलब किसी को भी बीस से कम नंबर नहीं लेने चाहिए। तो मैं ऑलरेडी मतलब ऐसा ना हो इसलिए इसको ही मैं पचास नंबर दे देता हूं, क्योंकि इनकी acidity काफी ज्यादा होती है अल्कोहल के कंपैरिजन में, फिनॉल की acidity काफी ज्यादा होती है।
चलो अब ये देखो, इससे क्या होगा? Acidity बढ़ेगी, कम होगी? कम होगी। बहुत अच्छे बेटा, मान लो कम हो गई, चालीस रख दी हमने, चालीस, ठीक है। अब इससे भी कम ही होगी और इससे भी कम होगी, लेकिन ये हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट दिखाते हैं। इंडक्टिव इफेक्ट से ये काम नहीं हो रहा, हाइपर कॉन्जुगेशन से हो रहा है ये काम। और हाइपर कॉन्जुगेशन रेजोनेंस की तरह ही छलांग लगाता है, तो ऑर्थो से ज्यादा इफेक्टिव होता है और मेटा से कम इफेक्टिव है। तो आपको लगेगा यहाँ से ये दूर चला गया तो इसका इफेक्ट कम हुआ, नहीं, दूर जाने की वजह से नहीं, ये मेटा पर चला गया इसलिए इफेक्ट कम हुआ। तो इसका इफेक्ट कम हुआ यानी acidity बढ़ी या कम हुई? इसका इफेक्ट कम हुआ यानी acidity बढ़ी या कम हुई? बहुत अच्छे नागेश और अंजलि, दिमाग लगाओ, इसका इफेक्ट क्या है बेटा, वो इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे नहीं लॉजिक, यही तो लॉजिक कहलाता है। हाँ बढ़ेगी ना बेटा, क्यों? क्योंकि इसका इफेक्ट क्या है? इसका इफेक्ट है acidity को कम करना, कम करना, वो सोचो। तो ये दूर चला गया तो ये उतना कम नहीं कर पाएगा, है ना। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप दूर गया तो acidity बढ़ती है, लेकिन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप दूर गया तो acidity कम होती है। क्यों? रटने वाली तो बात है ही नहीं इसमें। तो ये दूर चला गया, तो दूर चला गया तो सिंपल सी बात है, acidity बढ़ गई, राइट, या कम हो गई? यस, बढ़ गई। तो बढ़ गई मतलब इससे तो ज्यादा नहीं हुई ना बेटा, क्योंकि कुछ भी हो कम तो करेगा ही ये, कम तो करेगा ही acidity, लेकिन इतना कम नहीं कर पाएगा। यानी इसको मैं कुछ 45 नंबर देता हूं। बात समझ में आ रही है क्या? अब इसकी acidity बोलो जरा, ज्यादा होगी मतलब बढ़ेगी या कम होगी? ये तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, बढ़ेगी। विड्रॉइंग से सबसे ज्यादा, मतलब ये 50 है तो इसको मैं 60 या 70 दे देता हूं, 70, ठीक है, क्योंकि बीच में अगर कोई आएगा तो। अब ये देखो, ये तो दूर चला गया, मैंने यहाँ पे पैरा एक लेना था यार, दूर चला गया तो इसका इफेक्ट कम हुआ, इसका इफेक्ट कम हुआ यानी acidity. आप ना यहाँ पे उल्टी खा रहे हो, मतलब उल्टी खा रहे हो मतलब उल्टी हो रही है आपकी, आपका दिमाग भी उल्टी कर रहा है पूरा पूरा घूम गए हो आप। हाँ ऐसा होना चाहिए, बढ़ी नहीं बेटा। देखो सी एच थ्री में घटी है, सी एच थ्री में बड़ी है, लेकिन इसमें घटेगी, सही बात है ना, क्योंकि इफेक्ट देखो ना, ऐसा याद मत करो, रट्टा मत मारो कि ये दूर जाने पर acidity बढ़ती है, नो नो ऐसा नहीं होता। अरे ऐसा करने वाले तो बहुत है इस दुनिया में, इस देश में, तो सभी थोड़ी डॉक्टर इंजीनियर बन जाते हैं बड़े बड़े, नहीं बनते।
तो यही तो दिमाग लगाना होता है, यहीं पे तो फंस जाते हैं लोग। ये यहाँ पे गया यानी इसका इफेक्ट कम हुआ, लेकिन इसका इफेक्ट क्या है? acidity को बढ़ाना। तो ये नीचे आया तो acidity को नहीं बढ़ा पाता, तो ये कम हुआ यानी इसको 40 दे दूं, 40 दे दूं क्या? कम करना, 70 से कम कर दिया मैंने इसको 40। बोलो यस और नो? क्या यस नागेश, कैसे बेटा, ऐसे थोड़ी जमेगा, ऐसे जमेगा क्या? अरे असं कसं जमेल? 40, अगर इसको मैं 40 दूंगा बेटा, अरे ये तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है ना, तो 40 मतलब इससे भी कम हुआ ना। acidity तो बढ़ेगी लेकिन उतनी नहीं बढ़ेगी जितनी इसकी वजह से बढ़ रही है। अरे बेटा कम हुई मतलब जीरो हुई क्या? आप देखो तो सही, अरे फिनॉल है ये और ये नाइट्रोफिनॉल है, तो नाइट्रो ग्रुप 50 से तो कुछ तो बढ़ाएगा। हाँ इफेक्ट कम हुआ लेकिन इफेक्ट निगेटिव होगा क्या? इफेक्ट कम बस हो रहा है, दूर जाने की वजह से इफेक्ट थोड़ा कम हुआ यहाँ पे मेटा पोजीशन पर जाने से। अब रेजोनेंस का तो इफेक्ट दिखाई नहीं देगा लेकिन इंडक्टिव इफेक्ट तो दिखाएगा ना कुछ ना कुछ। acidity बढ़ेगी बेटा लेकिन इतनी नहीं बढ़ेगी <laughs> लेकिन इससे भी तो कम नहीं होगी ना। क्यों, बात समझ में आ रही है नागेश? समझ में आ रही है ना? एक कंपैरिजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, मैं आपके लिए बोल रहा हूँ। इस चैप्टर से ना यही क्वेश्चन आते हैं, ये वाला चैप्टर है, आगे कार्बोक्सिलिक एसिड्स है, आपको ज्यादातर क्वेश्चन ऐसे आते, compare the acidity, compare the basicity. तो कंफ्यूज नहीं होना है और इसमें कंफ्यूज होने का कुछ नहीं है, बस जरा शांति से बोलो। एक तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है यार यहाँ पे, तो सिंपल सी बात है, वो तो कुछ भी करके acidity बढ़ाएगा ही, इससे तो ज्यादा होनी ही चाहिए, कहीं भी जाए वो, ऑर्थो पे जाए, पैरा पे जाए, चांद पे जाए, कुछ तो इफेक्ट बढ़ाएगा ही। तो 50 से तो कम नहीं होगी लेकिन इससे ज्यादा नहीं हो सकती, तो ये 60 लगा दो इसको। तो अब इसकी acidity ऑर्डर तो आप मतलब निकाल सकते हो बाद में। एक और एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल बोलती हो बिटवा, चलो ले लेते हैं, तो आप ही कर दो इसको। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलो यार, आप ना देखो सी एच, ये देखो O H C H three, आप ना दो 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 लोगों में ही कंपेयर करो यार, आपको ज्यादा दे देना तो आपका दिमाग घूम रहा है। आप जब एमसीक्यू सॉल्व करोगे ना, वहां पे आप क्या करो, तीन तीन एग्जाम्पल ले लो। चलो इन दोनों में बताओ मुझे कौन होगा मोर एसिडिक, पहला और दूसरा, बोलो जरा। हम्म, जरा मैं आपको कंपेयर करा के देता हूँ तो आप जरा मतलब दिमाग आपका घूमेगा नहीं, जरा कंपेयर करना पड़ेगा आपको। आप ना ऐसे घूम जाते हो, जरा लॉजिक ना बेटा, लॉजिक थोड़ा होता है इंपॉर्टेंट। मैं बोलता हूँ ना, नॉर्मल स्टूडेंट बोलता हूँ मैं, नॉर्मल का मतलब ना, मेरा मतलब है कि इतना समझता है उसको, और आप भी देखो इतना समझना चाहिए, ये बहुत बड़ी बात नहीं है। मैंने जो फिजिकल केमिस्ट्री में एग्जांपल्स लिए थे जेईई मेंस के या फिर आईआईटी के, वो डिफिकल्ट थे। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि वो आपको आनी चाहिए, लेकिन ये लॉजिक ना बेटा बहुत ही सिंपल है, थोड़ा सा दिमाग ठंडा होना चाहिए बस, आता है। आपको क्या लग रहा है, अरे पैरा से इफेक्ट बड़ा होता है, है ना, इसलिए इसकी acidity ज्यादा है। अरे पैरा से इसका इफेक्ट ज्यादा होगा, है ना, लेकिन इसका इफेक्ट क्या है, बढ़ाना या घटाना? घटाना है। अरे अतुल बेटा बढ़ाना नहीं है बेटा, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ये तो पता होना चाहिए, रटा हुआ होना चाहिए। C H three is electron donating group, ये अकेला ही तो बंदा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का ज्यादा काम करता है, मतलब इंडक्टिव से भी और हाइपर कॉन्जुगेशन से भी, दोनों से देता है। बाकी के लोग एक से लेते हैं दूसरे से देते हैं, राइट। तो बेटा ये तो खींचेगा ना, देगा ना इलेक्ट्रॉन, तो इसका काम है बढ़ाना। तो ये अच्छा अपना काम अच्छे से कहाँ से कर सकता है, बढ़ाना है इसका काम, तो बढ़ाने का काम ये अच्छे से कहाँ से करेगा, ऑर्थो से या पैरा से? इसका काम है, ठीक से, और एक बार, और एक बार जरा धीरे से, इसका काम है घटाना, राइट, acidity को घटाना। ये सबसे बात पहले समझ में आई। सी एच थ्री का काम है acidity को घटाना, राइट। तो ये अपना काम कहाँ से अच्छा करेगा, मेटा से या पैरा से? मैंने बोला ना रेजोनेंस और हाइपर कॉन्जुगेशन अच्छा काम कहाँ से करते हैं, बोलो, पैरा और ऑर्थो से, मेटा से नहीं करते। इसको भूलना नहीं है। रेजोनेंस और hyper conjugation they work better from ortho para position than meta position, but inductive effect works from best ortho then meta then para, क्योंकि ये डिस्टेंस से काम करता है, डिस्टेंस से। लेकिन ये हाइपर कॉन्जुगेशन से काम करता है अभी, हाइपर कॉन्जुगेशन से काम कर रहा है। तो घटाने का काम ये अच्छा पैरा पोजीशन से करेगा बेटा, बिल्कुल सही बात बोल रहा हूँ ना मैं। तो ये यहाँ पे acidity और घट गई, यहाँ पे भी घटी, लेकिन यहाँ और घटी, तो इसलिए ऐसा होगा। चलो ये समझ में आया? जरा बोलो तो सही, ये समझ में आया ये लॉजिक? और ऐसे कई सारे एग्जांपल्स एनसीईआरटी में भी दिए हैं। हाँ, एनसीईआरटी में बहुत सारे एग्जांपल्स दिए ऐसे कंपैरिजन करने के लिए। अब यही एग्जांपल मैं थोड़ा अलग से करता हूं यहाँ पे, देखो क्या अलग कर रहा हूं मैं, आपको पता ही है, आप ही देख सकते हो। सेम काम कर रहा हूं मैं, सेम काम कर रहा हूं मैं, फिनॉल ही ले रहा हूं, फिनॉल ही ले रहा हूं, बस यहाँ पे मेटा पे ले रहा हूं, बस NO2 ले रहा हूं CH3 की जगह पे। अब बोलो किसकी ज्यादा होगी acidity, मतलब वन या टू या फिर मेटा या पैरा? नहीं नागेश, क्यों कंफ्यूज हो रहे हो यार? सबसे पहले देखो इसका काम क्या है, बढ़ाना या घटाना? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है ये, तो इसका काम क्या है, काम क्या है बोलो जरा फटाफट। ऐसे लॉजिक किस तरीके से काम करता है, देखो इंक्रीज करना, इसका काम है इंक्रीज करना acidity को, तो ये अच्छे से काम किस पोजीशन से कर सकता है? अरे प्रथमेश घटाना नहीं है बेटा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है ये, तो ये बढ़ाता है, भूलना नहीं। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप acidity बढ़ाएगा और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप acidity कम करेगा, ये बढ़ाएगा ये कम करेगा, भूलना नहीं है ये। तो इसका काम है बढ़ाने का, तो बढ़ाने का काम ये रेजोनेंस से कर रहा है। इंडक्टिव से तो हमने एग्जांपल लिया ही नहीं, इंडक्टिव का आता ही नहीं आपको, सभी रेजोनेंस के ही है या हाइपर कॉन्जुगेशन, इतना ही समझना है। तो इसका काम है बढ़ाना acidity को, तो ये किस पोजीशन से अच्छा, मेटा से क्यों करेगा बेटा अच्छा? मैंने अभी तो बोला रेजोनेंस इफेक्ट कहां से काम करता है अच्छा, देखो जरा इधर ऑर्थो पैरा, तो सिंपल सी बात है, यहां से वो अच्छे से काम कर सकता है और इसका काम क्या है, बढ़ाना, तो यहां से ज्यादा बढ़ाएगा ना, तो ऐसा होगा कि नहीं? देखो जरा, क्यों आ रहा है, भेजे में घुसा क्या? तो जरा आप इन दोनों को कंपेयर भी कर लो बेटा लगे हाथ। तो देखो ये क्या है, यहाँ पे ना मेटा ग्रेटर देन पैरा है, यहाँ पे मेटा लेस देन पैरा है, और ऐसा क्यों है समझ में आया?
मतलब हमेशा, अरे सब कुछ आता है फिर भी गलत नहीं होता, माइंड पे कंट्रोल रखो बेटा। तो इसीलिए तो माइंड पे कंट्रोल रख के काम करो, ठीक है? माइंड पे कंट्रोल, क्योंकि मेहनत में तो आप कम नहीं पड़ रहे, मेहनत ही तो होती है जिसमें कम नहीं पड़ना चाहिए, मेहनत तो कर रहे हो फिर फिर क्या बात है, बस माइंड पे कंट्रोल है, वो तो अपना ही है, ठीक है? आता है, एग्जाम्पल सॉल्व करने होते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल सॉल्व करने होते हैं, जो बुक्स है बस बुक को सॉल्व करो, कुछ नहीं है बेटा, ऐसा कुछ नहीं। अगर कभी लगता है कि सर ये वाले हमको नहीं आ रहे, हमको जरा क्वेश्चन दे दो, मैं क्या इस बैठे बैठे इसको पचास क्वेश्चन दे दूँगा आपको प्रैक्टिस के लिए, पचास क्वेश्चन, पचास बना के ही दे दूँगा, ऐसे कुछ नहीं है। बस आपको अगर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, अब देखो एनसीईआरटी में है दिए हुए, compare the acidity, compare the basicity, पहले वो सॉल्व करो। एनसीईआरटी में एक्सरसाइज के नीचे दिए है तो वो सॉल्व करो। उसके बाद मार्वल का बुक आप सॉल्व करोगे, ठीक है? अगर मार्वल का बुक किसी के पास नहीं है तो मुझे बताना, मैं वो पीडीएफ बना के भेज देता हूँ, वो सॉल्व करो। मार्वल का बुक होने के बाद वो टारगेट है उसको सॉल्व करो। अरे क्या चाहिए, ठीक है, मार्वल को भेज देता हूँ। बस इतनी सी बात है, कुछ नहीं है बेटा, बस करना चाहिए और सर से कांटेक्ट करते रहो। कोई चीज नहीं, हमारे पास सभी चीज का सोल्यूशन होता है ना, इतने साल बिताए हमने, तो बिल्कुल उसी टाइप के क्वेश्चंस बना के हम आपको दे सकते हैं, उसी टाइप के जो चाहिए वो, जिसमें आपको ना, और अब मुझे लग रहा है कि इसमें ज्यादा परेशानी आ रही है तो मैं नोट्स में ही ऐड कर दूँगा, ठीक है? नोट्स में ही क्वेश्चंस और ज्यादा ऐड, ऐड कर सकता हूं मैं अगले साल के लिए। और आपको मैं, एक तो मैं मार्वल का भेज दूँगा आपको, उसके बाद भी अगर आपको परेशानी आ रही है तो मुझे बोला करो, बस उसी टाइप के क्वेश्चंस कई सारे बना के भेजूँगा। फिजिकल केमिस्ट्री में नहीं आ रहा है तो नो टेंशन, फिजिक्स में नहीं आ रहा है तो नो टेंशन, कुछ टेंशन लेने का नहीं। उसमें क्या है, बस टिपिकल टिपिकल क्वेश्चंस करके बाजू हो जाने का। लेकिन organic chemistry, inorganic chemistry, biology, इसमें हमको कुछ भी नहीं छोड़ना है, पूरा खाना है, पूरा पूरा बटोर के खाना है, एक भी सेंटेंस नहीं छूटना चाहिए हमारा, एक भी सेंटेंस आउट ऑफ मार्क चाहिए। ऐसा लगना चाहिए कि ये सारा कहाँ से आया, ये क्वेश्चंस कहाँ से आया, किस पेज से आया, दाई तरफ से आया कि बाई तरफ से आया, ऊपर से आया कि नीचे से आया, इतना रटना है हमको, समझना है पहले, बाद में पूरा रट लेना है केमिस्ट्री, ये पूरा एनसीईआरटी, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और बायोलॉजी, फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री, इसको हम करेंगे टिपिकल टिपिकल लेवल से, ठीक है? ऐसा नहीं कि उसमें बहुत कुछ भी आना चाहिए, बस फॉर्मूले याद रखो, हो गया। लेकिन इसमें गलती हुई ना तो फिर कोई बचाएगा, कोई नहीं बचाएगा। चलो फिर ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है कि फिजिक्स और फ़िज़िकल केमिस्ट्री को छोड़ देना है, ये तो बहुत बड़ी गलती होगी फिर, ये तो करना ही नहीं है। उसके फॉर्मूले और टिपिकल एग्जांपल्स, एक एररलेस बुक सॉल्व करते रहना है, एक एररलेस बुक सॉल्व करते रहना है, करते रहना है, उसको छोड़ना नहीं, लास्ट तक नहीं छोड़ना, राइट। हम्म, और टारगेट रखना है कि भैया एनसीईआरटी की बायोलॉजी और केमिस्ट्री फाइनल एग्जाम आने तक हम आठ बार पढ़ेंगे, आठ बार, आठ बार पढ़ने की ही है, पढ़नी ही है, आठ बार रिवीजन होना ही चाहिए उसका, तब देखो कैसे मार्क जाते हैं। और आठ बार होता है, मैंने बताया कैसे होता है। पहली बार डेढ़ साल लगेगा, दूसरी बार सिर्फ दो महीने ही लग सकते हैं शायद, पता नहीं मुझे इतना एग्जैक्टली, लेकिन बहुत कम। तीसरी बार एक भी महीना नहीं लगेगा, फिर तो प-, पंद्रह दिन आठ दिन में हो जाएगा, और बाद ये मतलब पंद्रह दिन लगेंगे कुछ, फिर बाद में एक हफ्ते में एक, एक हफ्ते में एक रिवीजन हो जाता है, बहुत ही आसान होता है। चलो, तो इस तरीके से ये काम करना है हमको। तो अब और एक बार बताइए मुझे, चलिए ये, ये फिनॉल में ना ये हाइपर कॉन्जुगेशन से काम होता है, लेकिन ये जो एलिफैटिक होते हैं उसमें डिस्टेंस से काम होता है, डिस्टेंस से, ये बात भूलनी नहीं। तो इन दोनों में से कौन है मुझे बताओ आप, मोर एसिडिक, पहला या दूसरा? यस, दूसरा वाला मोर एसिडिक है क्योंकि ज्यादा दूर है, इसका काम है acidity को कम करना, लेकिन ये दूर चला गया तो उतना कम नहीं कर पा रहा, यानी इसकी acidity बढ़ गई। चलिए अब हमको देखना है इस्टरीफिकेशन। अरे क्या हो गया इसको, हाँ इस्टरीफिकेशन। अब बेटा जरा ठीक से देखो इस्टरीफिकेशन क्या है, क्या आपके सामने जरा बना देता हूं कि मुझे भी आता है इतना तो दिखा दूं मैं आपको, सब कुछ देख के थोड़ी पढ़ा, पढ़ा हूं मैं। कभी कभी आपको बहुत डाउट होता है सर को आता भी है या नहीं। चलो, तो वो भी मेरे को दिखाना होता है ना कि मेरे को आता है बेटा, ऐसा कुछ नहीं। तो ये देखो, ये तो वैसे भी मेरा काम ना मुझे आने से ज्यादा समझाने से होना चाहिए, लेकिन क्या करे लोगों को समझता नहीं, किसका क्या काम है वो समझता नहीं। मेरा काम ना मुझे कितना आता है, मुझे कितना रटा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है मेरा काम, सही है ना। अरे रटे हुए लोग तो इस दुनिया में बहुत मिलेंगे आपको, एक से बड़े एक पंडित मिलेंगे आपको, पूरा रटा हुआ डेट ऑफ बर्थ के साथ साइंटिस्ट के।
डेट ऑफ बर्थ के साथ, लेकिन ना वो इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको समझना चाहिए, मेरा काम इतना ही होना चाहिए, आपको समझना चाहिए। तो ये है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड और ये है आपका अल्कोहल। जरा ठीक से देखो, इस्टरीफिकेशन रिएक्शन हम देख रहे हैं, इस्टरीफिकेशन रिएक्शन, कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल। एसिड के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है, बेस के भी प्रेजेंस में ये होती है। तो बात ये है कि आपको ना यहाँ से वाटर निकालना होता है, लेकिन वाटर जरा ठीक से देखो बेटा, इस तरीके से जाता है वाटर। कभी भूलना मत कि OH कहाँ से जा रहा है, हाइड्रोजन से H नहीं जाता, हाइड्रोजन से ये कार्बोक्सिलिक एसिड से OH जाता है और यहां से हाइड्रोजन जाता है, राइट। जब ये वाटर चला जाएगा ना तो ये जाके ऐसे चिपकेगा यहां पे, देखो ये बन गया ईस्टर, सही बात। ये आर, मान लो इसको मैं आर डैश कर दूं, ये देखो, तो ये है आपका कार्बन ए मान लो, ये है ऑक्सीजन बी मान लो, तो ये कार्बन ए और ऑक्सीजन बी एक दूसरे से चिपक गए और ये देखिए वाटर फॉर्म हुआ। तो आपको ना कभी क्वेश्चन आता है कि the water formed in esterification reaction comes from carboxylic acid और अल्कोहल, दोनों में से बोलो कहां से आया? This oxygen comes from carboxylic acid. बहुत अच्छे। इसके लिए साइंटिस्ट ने एक एक्सपेरिमेंट किया, इसको उन्होंने रेडियो एक्टिव ले लिया। रेडियो एक्टिव मतलब उससे रेडिएशंस निकलते हैं, और रिएक्शन होने के बाद उन्होंने पाया कि यहां पे वो रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन चला आया है। इसका सिंपल सा मतलब है कि यहां का ऑक्सीजन इधर से आए, या फिर उन्होंने और एक चीज कर सकते हैं, इसको रेडियो एक्टिव बना दिया। तो रिएक्शन होने के बाद उन्होंने पाया कि यहां मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड में वो रेडियो एक्टिव है, वाटर में रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन नहीं गया। इसका मतलब अल्कोहल का ऑक्सीजन वाटर में नहीं गया, कार्बो ये ईस्टर में चला गया। बात समझ में आई बेटा?
बोलो जरा आई तो, अरे आई तो बोलो, आई तो आई बोलो, बात समझ में आई क्या? आई ना? ई का मतलब, आई का मतलब क्या है बेटा? आई, वाह कितना अच्छा बनाते हो नेमोनिक, तुमको तो नोबेल प्राइज देना चाहिए, मजा आया। तो देखो ये प्रोपियानोइक एसिड लिया हमने, दो और एक तीन कार्बन, और ये मिथेनॉल लिया एक ही कार्बन वाला, तो ये देखिए वाटर चला जाएगा और प्रोडक्ट कैसे बनेगा, C two H five C double bond O, और ये हो गया इतना सी डबल बॉन्ड ओ, ये पार्ट हो गया। अब बचा ये वाला पार्ट और वाटर, और ये रिवर्सिबल रिएक्शन है, याद रखना। तो इसका नाम मैंने बोला था पहले उस ऑक्सीजन का नाम लिया जाता है, उस मिथाइल का जो ऑक्सीजन को चिपका है, तो ये अल्काइल पहले आएगा। कौन है अल्काइल? मिथाइल है, और इसका अल्कैनोएट बोल के नाम आता है एक्चुअली, ये वाला अल्कैनोएट। तो ये कितने कार्बन का है? ये दो और एक तीन, यानी प्रोपैनोएट, मिथाइल प्रोपैनोएट। समझ में आई बात? बात समझ में आई। उसके बाद यहां पे भी ऐसा होगा, ये है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, ये है आपका अल्कोहल, तो ये बन गया आपका ये, अरे भूल गई, ऐसे होना चाहिए, ठीक है। और फिर यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, ये हो गया आपका सी डबल बॉन्ड ओ, ये हो गया इतना पार्ट। अब आगे क्या आएगा, C two H five O, सही समझ में आया? अरे कैसे, हाँ प्रथमेश क्या कर रहे हो, बॉन्डिंग ऐसी नहीं होती बेटा, बॉन्डिंग ऐसी नहीं होती, बॉन्डिंग ऐसी होती है, उल्टी बॉन्डिंग होगी, ऐसी बॉन्डिंग होती है बेटा, ऐसे ऐसी बॉन्डिंग करनी है, ठीक है, बाकी बिल्कुल सही है इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, ये देखो ये वाला बंदा ना ऐसे जाके चिपकेगा यहाँ पे, हो गया काम। सही बात है ना, सही बात है ना, ऐसे होगा ना, ये ए ए ए यहाँ पे जरा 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 ठीक से बनाता हूँ ये, ठीक है। ये वाला ये कार्बन दिख रहा है ना, ये ये कार्बन, फिर इधर ऐसे, फिर ये डबल बॉन्ड हो गया, ये डबल बॉन्ड, फिर इधर, अब जरा ठीक से देखो ऐसे कौन आके चिपका, ये ऑक्सीजन, उसको क्या है, ये सी वाला कार्बन, ऐसे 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 ऐसे, ये सी कार्बन, ठीक है, ये हो गए एस्टर्स। फिर यहाँ पे चलो यहाँ पे ऐसे ही बना देता हूं, ये यहाँ पे उल्टा किया है, देखो ये अल्कोहल इधर है बेटा, भूलना नहीं, अल्कोहल से हमेशा एच निकालना है, कार्बोक्सिलिक एसिड से ओ एच निकालना है, भूलना नहीं। तो बात ऐसी बनती है, ये देखो, ये देखो, ये ओ, ये वाला कार्बन ए, ऑक्सीजन बी, फिर ये सी वाला कार्बन, ठीक से देखो ये सी वाला कार्बन और उसको डबल बॉन्ड ओ ऊपर है लेकिन मैंने नीचे ले लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं। और हम्म, और उसके बाद ए, ऐसे ऐसे ऐसे। अरे ये समझ में आया क्या? उल्टा पुल्टा कुछ कर दिया मैंने, समझ में आया? समझ में आया बेटा? और इसको ना, इसको और एक तरीका देखो ये, अब इसको थोड़ा सा इस बच्चे ने गलत कर दिया है नीचे, कैसे गलत कर दिया है देख लेते हैं हम, इसने गलत कैसे कर दिया जरा देख तो लूं, थोड़ा मुझे गलत लग रहा है, इसका रवैया उतना अच्छा नहीं दिख रहा। और, और करके कुछ लिखा है, ये और जो है ना ये किसके लिए लिखा है ये पता होना चाहिए। मतलब ये जो है ना इसको आप या तो ऐसा लिख सकते हो या फिर ऐसा भी लिख सकते हो, समझ में आया? ठीक है, ये तो बिल्कुल वैसे ही है, समझ में आया ना? हम्म, बातें बस ऐसी ही है और कुछ नहीं है। एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन हुआ है हमारा। तो ये आपका पजल है आज का, तो ये पजल सॉल्व करना है आपको और मुझे व्हाट्सएप पे भेजना है, ठीक है। आज सिर्फ हमारी एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन हुई है, उसको भूलना नहीं है। उसमें अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड एक साथ आते हैं। मीटिंग अगर खत्म हो गई तो ज्वाइन नहीं करना है, बस आपको लिखना है घर पे बैठ के। तो अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड एक साथ आते हैं और ईस्टर बनाते हैं और वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट होता है। ऐसी रिएक्शन को कंडेंसेशन रिएक्शन भी कहा जाता है। कंडेंसेशन मतलब एक दूसरे के अंदर घुस जाना। तो कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल एक दूसरे के अंदर घुसी तो गए हैं, ठीक है, इसलिए इसे कंडेंसेशन रिएक्शन भी कहा जाता है, ठीक है। When two molecules combine and a small molecule like water is removed, then such reactions are called as condensation.